Hey what's up guys, welcome to my channel and I am back with a new video ये selfie-centric smartphone की तोर भी release किया गया था Realme U2 का selfie camera भी आपको काफी कमाल का मिलेगा जहाँ पर आप एक outstanding selfie experience ले पाएंगे Chinese popular social media website के कुछ information मिला है जो काफी interesting है और ये phone को budget range में एक और कमाल का phone बनाता है आप भी अगर एक selfie-centric smartphone लेना चाहते और आप selfie के दिवान हैं और ओभी आप लेना चाहते है budget phone range में तो ये phone आपके लिए काफी कमाल का होगा तो वीडियो को आप end तेक देखिए और phone की बारे में सभी information जानके आप ये चैनल को subscribe जरूर कीजिए दोस्तो यहाँ पर आप अगर बात करते हो phone का design की बारे में तो इसकी सामने के तरफ आपको एक notch देखने को मिलेगा जहाँ पर एक all screen display मिलेगा with a bezel-less technology इसकी side bezel बहुती कम होने के साथ-साथ इसकी नीची भी आपको एक पतला सा चीन मिलेगा और ये बहुती पतला है इसके करण ये phone की look और भी enhance होता है और यहाँ पर जो main बात है कि इसमें आपको almost 91% screen to border ratio मिलने वाला है यहाँ पर अगर realme U2 की back side की बात करें तो साथ इस बर इसकी back में आपको plastic coated bag design मिलेगा और ये दिखने में काफी खुब सीरत है यहाँ पर कोई भी glass bag design नहीं मिलेगा और सायद ये एक gradient finish के साथ में भी देखने को मिल सकता है दोस्तों आप अगर realme U2 की camera का बात करें तो ये phone पे भी आपको quad rear camera setup देखने को मिलेगा लेकिन इसकी camera setup काफी unique होगा क्योंकि ये Redmi Note 9 से थोड़ा inspired है लेकिन ये center की जगा पे side पे place किया गया है जो दिखने में थोड़ा अलेक look देता है ये phone पे आपको 48MP का primary camera sensors मिलेगा इसके साथ एक 5MP का depth sensor और यहाँ पे और भी draw type की camera sensor दिया जाएगा जो इसके rear camera को बहुती powerful बनाता है जो तो Realme U2 इन type की RAM and storage option के साथ मिलेगा जो पहला होगा वह है 3GB RAM with 64GB internal storage 4GB RAM with 64GB internal storage and 6GB RAM with 64GB internal storage capacity के साथ में इसे release दिया जाएगा जो तो Realme U2 पे एक optical type fingerprint scanner की जगा पे यहाँ पे एक physical fingerprint scanner दिया जाएगा और यहाँ पे साहत Realme ये phone की price को control में करने की कारण इसे यहाँ पे इस तरह के fingerprint scanner इस्तेमाल किया जा रहा है देले देले phone की बारे में और भी कापिसरी information मिलेगा तो आप इसके लिए चैन को stay tune करिए और आप चैन को subscribe करके bell icon को प्रेस जरूर कीजिए So let me know your thoughts on this and I will see you guys tomorrow, peace out